हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग जी। आप देख रहे हैं Sunita Sharma plant lover का चैनल। मैं gardening करती हूँ, gardening करना सिखाती हूँ जी, और साथ साथ में इस तरह से नेचर को बचाने का काम भी मुझे बहुत अच्छा लगता है जी। फ्रेंड्स से ना केवल पौधे खुद लगाती हूँ बल्कि अपने फ्रेंड्स को भी लगाना सिखाती हूँ, गिफ्ट देती हूँ जी फ्रेंड्स। तो इसलिए इस चैनल को बस आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें जी फ्रेंड्स। से फिलहाल चलिए मैं हमारे यहाँ कौन-कौन से flowerplants से फ़िलहाल इस मौसम में लगाए जा सकते हैं उस पर चर्चा कर लेती हूँ जी। देखिए, ये आप देख रहे हैं सदाबहार का प्लांट, जैसा नाम है बिल्कुल उसी के मुताबिक। जी हाँ, सचमुच इस प्लांट को अगर आपने ग्रो नहीं किया है तो आप इसे अवश्य ग्रो कर लें। आपके गार्डन में सदा बाहर लाने वाला प्लांट है ये जी। देशी ये जो है बिनका कहते हैं इसको, देशी बिनका भी आप लगा सकते हैं, हाइब्रिड भी लगा सकते हैं। दूसरा प्लांट है ये देखिए जी, चंपा का प्लांट, नाग चंपा। इसके जो पत्ते हैं नाग के फन जैसे हैं, इसलिए इसे नाग चंपा कहा जाता है जी फ्रेंड्स। ये भी कटिंग से लग जाता है। और इसी तरह से दूसरा और चंपा है, चलिए देखिए। अगर आप हमारे चैनल से जुड़ेंगे तो इस तरह से हम आपको फ्री के पौधे लगाना सिखाएंगे जी। फ्री के पौधे, वो भी कटिंग से, बिल्कुल फ्री में, यकीन मानिए फ्री में बहुत से पौधे लगा करके आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं जी। तो साथ ही पौधों पर जो बीमारियां लग जाती हैं उसका भी हम आपको ऑर्गेनिक उपचार बताते हैं। कौन सा पौधा जड़ से लगता है, कौन सा पौधा बल्ब से लगता है जी, और कौन सा कहीं से ला करके लगा दिया जाता है तब भी आती है आपकी गार्डन में बाहर। देखिए स्पाइडर फ्लावर प्लांट जी, फ्लावर है ना बिल्कुल स्पाइडर जैसा। ये सारे प्लांट से बिल्कुल एक एक दो दो बल्ब ला करके लगाए थे और फिलहाल मेरे पास में सैकड़ों हो गए हैं जी। स्पाइडर फ्लावर प्लांट, इसका बल्ब मिलता है और इसे भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। सचमुच इसका लगा हुआ एक फ्लावर ये मानिए कि सात आठ दिन तक चल जाता है जी। कौन से आप कटिंग से लगा सकते हैं और कौन से आप नर्सरी से ला करके लगा सकते हैं। नर्सरी से लाते समय कौन-कौन सा रखें आप ध्यान, ताकि आपके flowerplants जो है बराबर बने रहें जी। गुड़हल देखिए, बहुत खूबसूरत से ये plants मार्केट में मिलते हैं जी। कौन से हमारे यहाँ चलेंगे और कौन से नहीं चलने वाले plants हैं, कौन से थोड़े दिन तक ठहरने वाले plants हैं, सभी की सभी बातों की जानकारी आपको दी जाएगी।
नर्सरी से लाने वाले फ्लावर्स प्लांट इतने ब्लूम कर रहे होते हैं, फिर क्यों सूख जाते हैं, उन्हें सूखने से कैसे बचाएं? एक नहीं बहुत से सवालों का जवाब मिलेगा जी इस चैनल पर। चांदनी का प्लांट देखिए कटिंग से लगता है और इसमें बहुत जो है फ्लावर लेने हैं, तो आप क्या करें, पिंचिंग कर दें, प्रूमिंग करें, बिल्कुल बिना किसी परहेज के। छोटी छोटी सी अगर कलियां भी जा रही हों तो कोई विचार ना करें। प्रूमिंग करने से ज़्यादा ब्रांचेज आएंगी और मिलेंगे आपको बहुत सारे फ्लावर्स। जी ये छोटी छोटी सी टिप्स आपके लिए मायने रखती हैं। जी किसी समय हमने भी ऐसे ही सीखा है, लेकिन एक साथ ही लंबा अभ्यास जब जुड़ जाता है तो नेचुरल है कि हाँ कुछ हम सीख चुके होते हैं। वही ज्ञान शेयर करने के लिए बस हम आपसे मिलने के लिए आते हैं समय समय पर। देखिए कटिंग से कौन-कौन से पौधे लगते हैं और कैसे पौधों की मिट्टी तैयार की जाए। फ्लावर प्लांट की मिट्टी थोड़ी सी अलग होती है, तो कैसे फ्लावर प्लांट की मिट्टी तैयार की जाए, कैसे आप कटिंग को 100% ग्रो करें, इन सारी बातों को बस इस चैनल के माध्यम से आप देख पाएंगे। फिलहाल चलिए मैं गुड़हल की कुछ कटिंग लगा देती हूँ। मेरी गुड़हल की लगाई हुई लगभग हर कटिंग सक्सेस होती है। देखिए इस तरह के फ्लावर किसे अच्छे नहीं लगते, सभी का मन महका महका और बहका बहका सा हो जाता है इन फ्लावर्स को देखकर। सचमुच हम भी ब्लूम करने लगते हैं। अरे प्रकृति से जुड़ जाते हैं तो बस सारी हारी बीमारी टेंशन बिल्कुल फ्री हो जाते हैं। कौन से पौधे कौन से सीज़न में आप लाएं? जी नर्सरी से लाते टाइम आप बेमौसम के पौधे ना लाएं। बस ये सारी बातें आपको इस चैनल से मिलने वाली हैं। अगर आपका पौधा किसी समय विशेष में सूखा सूखा सा हो जाए तो आप उसे उखाड़ कर नहीं फेंकें, बल्कि आगे और क्या करें। इन सारी बातों का जवाब फ्रेंड से आपको एक ही चैनल से मिलने वाला है। और कौन सा पौधा ऐसे जंगल की तरह है, अगर आपको बना हुआ मिल जाए तो उसे आप बस एक पौधा लेकर के आए और अपने गार्डन में ऐड कर दें। फिर देखें फूलों की बहार। कौन से पौधे को कितनी धूप और छाया में लगाए, इन सारी बातों का जवाब फिलहाल बस धीरे-धीरे आपको डे बाय डे मिलने वाले हैं। लेकिन अरे इसके लिए सब्सक्राइब करना बनता है और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना, ताकि बिना कहे हुए आपके पास में नोटिफिकेशन आ सके और आप plants लगा सकें।
देखिए ये कना लिली कितनी अच्छी ब्लूम कर रही है। किसी टाइम में केवल केवल एक जो है जड़ ला करके यहाँ पर लगाई थी, लेकिन ऐसी जगह लगाई कि फिलहाल जंगल के जंगल बन गए हैं। friends, ना केवल पौधे लगाते हैं बल्कि लगाना भी सिखाते हैं। साथ ही friends, हमारा अपना चैनल कई तरह की पॉजिटिव वाइब्स भी आपको देने वाला है। अरे सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूले होंगे। चलिए फिलहाल दीजिए इजाज़त, फिर मिलते हैं नई वीडियो में नया कुछ क्रिएशन करते हुए। अभी देखिए गणेश चतुर्थी का उत्सव मन रहा है, इसी तरह की वाइब्स लेने के लिए, थोड़ा सा रिलैक्स फील करने के लिए बिल्कुल आप हमारे चैनल से जुड़े रहेंगे, ऐसी उम्मीद करती हूँ। जय हिंद, जय भारत।